हेलो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि आज मैं जोकर ब्रांड का जो डिफरेंट क्वालिटी है उनके बारे में बोलने वाला हूँ, और जो जोकर ब्रांड को जो और जो भी इंडोनेशियन मांझा है जो उसको टक्कर देने वाला है उसके बारे में बोलने वाला हूँ। तो जोकर का जो डिफरेंट ब्रांड्स है, जो एक नंबर पे है वह है रैट, वो आपको पड़ जाएगा 1900 में। उसके बाद आता है मास्टर ली, 1800 में वो मिल जाएगा। उसके बाद आता है गैलसन, गैलसम बुतूत, वो 1650 में। फिर आता है जोकर प्लेटिनम, वो 1600 में। फिर जूनियर ब्लैक डायमंड, वो 1600 में। फिर जोकर का जो नया है डबल एल, 1200। उसके बाद ब्लैक सामुराई, उसके बाद जगुआर, जगुआर ब्लैक सामुराई ये आपको मिल जाएगा 1000 में। और जो <clears throat> देखिए जो जोकर का जो ब्रांड है उसका स्पेशलिटी है, उसका जो, आ, उसका जो थ्रेड है वो सुपर सिलिकॉन है। अभी आप पूछेंगे सुपर सिलिकॉन क्या है। सुपर सिलिकॉन जो नायलॉन है वो एकदम नेग्लिजिबल स्ट्रेचेबल है, और वो 26, 22, 3, 22 नंबर में आ जाएगा। तो सबसे जो बेस्ट है वो है रैट। तो मेरा एक फ्रेंड है राहुल, वो इंडोने-, इंडोनेशिया में गया था, वो लेके आया, सब उसको बुलाया था, मैं गया देखा। उसके बाद नेक्स्ट दिन उसको मैंने इनवाइट किया कि आओ मैं भी अपना स्पेशल मांझा दिखाता हूँ। तो मैंने टाइगर उसको दिखाया, तो हम दोनों ने डिसाइड किया ठीक है। तो हमने उड़ाया, मैंने उसने उड़ाया रैट से, मैंने उड़ाया टाइगर से। पहले हमने खींच का पेच लड़ाया, पीच खींच का पेच में टाइगर ने रैट को दो बार और रैट ने एक बार काट दिया। फिर ढील का पेच थ्री टाइम्स किया, उसमें थ्री ज़ीरो टाइगर जीत, मतलब टाइगर ने तीन बार काट दिया। तो वो अपने साथ मास्टर ली भी लाया था, लेकिन वो देख के उसका मतलब एकदम मन ख़राब हो गया। तो मैंने पूछा इंडोनेशिया में कितना प्राइस में वो लिया, वो बोला two fifty rupees Indian currency में लिया है वो रेट को, और मास्टर ली को वन फिफ्टी। तो जो वो अफवाह निकलता है कि इंडोनेशियन केमिकल, केमिकल बहुत अच्छा है, और कोई कोई जोन वाला निकाला कि स्ट्राइकर एक है ब्रांड। तो हमारा इंडिया में जो मैन्युफैक्चर है टाइगर, वो सबसे बढ़िया है। मैंने खुद अपने आँख से खुद प्रैक्टिकली किया है। तो आप इन ब्रांड में मत फंसिए, ये बेकार में आपसे दस हज़ार, बारह हज़ार रुपया लेगा और रिजल्ट इतना नहीं आएगा। एक दो बारी बट खींच के लिए एकदम बेहतरीन है जोकर, लेकिन ढील में एकदम बेकार है। मोनो काइट भी काट देगा जो ओरिजिनल है। तो मैंने सब टेस्ट करके देखा, ये देखिए टाइगर का जो कांच है उसके साथ में मिला के देखा तो कंपेयर टाइगर तो एकदम बेहतरीन है। लेकिन एक बात बोलना पड़ेगा, जो गैलेसन ब्लूटूथ है वो ढील में भी मतलब बढ़िया है, और जो नया जोकर का है जोकर डबल एल वो भी बढ़िया है ढील में, लेकिन टाइगर को टक्कर नहीं दे सकते। तो जोकर ब्रांड और जो दूसरा ब्रांड के बारे में जो जो बोल रहे हैं इतना बढ़िया है, इतना हाई प्राइस होगा, आप प्लीज़ केयरफुल होइए, क्योंकि वो इतना अच्छा नहीं है। उनके देश में जोकर जो इंडोन इंडोनेशिया में मिलता है उसका प्राइस इतना नहीं है। हमारे यहाँ में तो मोनोकाइट का प्राइस नाइन हंड्रेड, वहाँ में सिर्फ थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड में मिल जाता है। तो यहाँ जो ड्यूटी लगता है एक्साइज ड्यूटी, उससे थोड़ा प्राइस बढ़ जाता है, लेकिन क्वालिटी कोई डिफरेंट नहीं है। वो टाइगर से तो मैंने खुद प्रैक्टिकली किया है, इसलिए जो सोच समझ के लीजिए अगर लेते भी है, क्योंकि उसमें रील भी कम रहता है, 250 मीटर रहेगा, 300 उससे ज़्यादा नहीं रहेगा। टाइगर आपको 600 मिल जाएगा और काम एक इससे ज़्यादा ही अच्छा करेगा, क्योंकि खींच और ढील दोनों में ये टच एंड गो रिजल्ट देता है। लेकिन जोकर को आपको अगर काटना होगा तो आपको अच्छा पतंगबाज होना पड़ेगा, लेकिन ढील में कोई भी काट सकता है जोकर को, ये एकदम गारंटीड है, मुझसे लीजिए, एकदम प्रैक्टिकल आप करके देख सकते हैं। अगर नहीं हुआ तो एक टाइगर आपको मैं प्रेजेंट दे दूंगा, जो भी मतलब दिखाएगा वीडियो। तो इतना मैं श्योर हूँ। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।